सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे। आइए आज हम हिंदी व्याकरण का पाठ पंद्रह महीने पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप बताइए, हमारे एक वर्ष में कितने महीने होते हैं? बताइए।
बारह महीने।
जी हाँ, बारह महीने। जैसे अंग्रेजी में एक वर्ष में बारह महीने होते हैं, उसी प्रकार हिंदी में भी एक वर्ष में बारह महीने होते हैं। लेकिन हम हिंदी के महीनों को जानते ही नहीं हैं, उनको भूलते जा रहे हैं। तो आइए आज हम हिंदी के महीनों के नामों को जानें। हमारा अंग्रेजी का वर्ष जनवरी महीने से प्रारंभ होता है, लेकिन हमारा हिंदी का वर्ष चैत्र मास से शुरू होता है। चैत्र मास अर्थात अंग्रेजी में अप्रैल, जिसमें हमारी फसलें पक जाती हैं, तैयार हो जाती हैं। और आपको मालूम है कौन सा त्योहार आता है? बताइए।
बैसाखी।
जी हाँ, बैसाखी का त्योहार आता है। तो बैसाखी का त्योहार कौन से मास में आता है? चैत्र मास में। चैत्र मास अर्थात अप्रैल में। तो आइए अब हम हिंदी के और महीनों के बारे में जानते हैं।
चैत्र हिंदू कैलेंडर का पहला महीना होता है चैत्र। इस महीने से ग्रीष्म ऋतु की आवट शुरू हो जाती है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार बैसाख दूसरा महीना है। ज्येष्ठ ज्येष्ठ यह अधिक गर्मी वाला होता है। इस महीने में आने वाले प्रमुख त्यौहार गंगा दशहरा और निर्जला एकादशी हैं और इस महीने में बच्चों को आइसक्रीम खाना बहुत अच्छा लगता है। आषाढ़ तमिल में इस महीने को आदि कहते हैं। इस महीने में पूर्णिमा के दिन गुरु पूर्णिमा मनाई जाती है। श्रावण सावन का महीना सबसे पवित्र महीना माना जाता है और इस महीने से त्यौहार शुरू हो जाते हैं, जैसे रक्षाबंधन, जन्माष्टमी आदि। श्रावण का महीना समाप्त होते ही भाद्रपद का महीना आता है। यह हिंदू कैलेंडर के अनुसार छठा महीना है।
आश्विन। आश्विन महीने को हम कुहार भी कहते हैं। नवरात्रि, दुर्गा पूजा, दीपावली आदि प्रमुख त्यौहार इस महीने में मनाए जाते हैं। कार्तिक। कार्तिक अमावस्या को हिंदुओं का प्रमुख त्यौहार दीपावली मनाया जाता है और कार्तिक पूर्णिमा के दिन हम देव दिवाली मनाते हैं और गुरु नानक जयंती भी इसी महीने में आती है। मार्गशीर्ष। मार्गशीर्ष का महीना बच्चों को बहुत पसंद है क्योंकि इसमें उनका मनपसंद त्यौहार क्रिसमस आता है। पौष। पौष सबसे अधिक ठंड वाला महीना होता है। लोहड़ी, पोंगल एवं मकर संक्रांति जैसे त्यौहार पौष के महीने में मनाए जाते हैं। माघ। इस महीने में विद्या की देवी, कला की देवी सरस्वती की पूजा वसंत पंचमी के त्यौहार के रूप में की जाती है। फाल्गुन। फाल्गुन का महीना बच्चों को बहुत पसंद है क्योंकि इस महीने में रंगों का त्यौहार होली मनाया जाता है।
बच्चों, अब आपको हिंदी के 12 महीनों का ज्ञान प्राप्त हुआ। अब आप इनका अच्छे से अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।